जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, तो फिर आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के या फिर दोनों ही तरीके से। और कैसे इसके पेट्रॉन बनते हैं और कैसे इसकी मेंबरशिप लेते हैं, इसका लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली पेट्रॉन बन सकते हैं। और अलग से मेंबरशिप लेने का लिंक दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के मेंबर बन सकते हैं। तो फिर चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। अंसार खित्ते में ठाकुरों और भूमिहारों की दुश्मनी आम बात थी। इनके बीच प्रीडोमिनेंस यानी वर्चस्व की लड़ाई में क्या हिंदू क्या मुसलमान, बल्कि तमाम गरीब मासूम पिसते रहते थे। ज्यादा खेत और जमीनों के मालिक भूमिहार खुद को ठाकुरों के पैरेलल समझते थे, लेकिन ठाकुर उन्हें अपने बराबर की इज्जत देने के बजाय खुद के वर्चस्व को बनाए रखने के लिए इन्हें अपने लेवल का नहीं समझते थे। सोसाइटी में अपनी हनक और दबदबा बनाए रखने के लिए दोनों जातियों के फ्यूडलिस्टिक यानी सामंतवादी गरीबों और मजलूमों पर जुल्म किया करते थे और गरीब अवाम इन दोनों के जुल्मों को बर्दाश्त करती थी। उस दौर में कल्पनाथ राय के चलते भूमिहार अपने को ताकतवर समझते थे, तो वीर बहादुर सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह के चलते ठाकुर अपने आगे किसी को कुछ नहीं समझते थे। दरअसल दोनों ही जातियां फ्यूडलिस्टिक थीं और खित्ता अंसार में इन दोनों के वर्चस्व की लड़ाई में हत्याएं होती ही रहती थी। सामंतवाद के चलते होती इन दोनों के बीच की लड़ाई में तब ना कभी mukhtar ansari रहे, ना कोई अफजाल अंसारी और ना ही अंसारी कम्युनिटी और ना ही कोई मुसलमान। यूसुफपुर मोहम्मदाबाद में अगर mukhtar ansari के पिता चेयरमैन सुभान अल्लाह अंसारी की मंडी परिषद के दबंग ठेकेदार भूमिहार सच्चिदानंद राय के तरफ से सरेआम बेइज्जती नहीं करी गई होती तो मुमकिन था कि mukhtar ansari आज क्रिकेट की दुनिया में नाम कमा चुके होते।
पूर्वांचल के पहले बाहुबली माफिया हरिशंकर तिवारी के शूटर और इलाके के कट्टर अपराधी मकनू सिंह और साधु सिंह की मदद से हुई सच्चिदानंद राय और रंजीत सिंह की हत्या के बाद मुख्तार अंसारी का इलाके में दबदबा बढ़ रहा था। सच्चिदानंद राय की हत्या के बाद लोग इन्हें फ्यूडलिस्टिक जुल्म के खिलाफ हीरो की तरह मानने लगे थे और यूसुफपुर मोहम्मदाबाद में मौजूद उनके घर को फाटक कहा जाने लगा। भूमिहारों और ठाकुरों से परेशान हर धर्म और हर जाति के लोग मुख्तार अंसारी के पास फरियाद लेकर आने लगे। मकनू सिंह और हरिशंकर तिवारी की मदद से मुख्तार अंसारी बिना मजहबी डिफरेंसेस यानी बिना भेदभाव के उनकी मदद किया करते थे और इस तरह उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही थी। मुख्तार अंसारी का घर फाटक इलाके के दबे कुचले मजलूम गरीब लोगों के लिए एक उम्मीद बन चुका था। गाजीपुर के सैदपुर मुड़ियार गांव में ही रमापति सिंह रहा करते थे। मुख्तार अंसारी के पिता की बेइज्जती का दबंग सच्चिदानंद राय से बदला लेने में मदद करने वाले साधु सिंह और मकनू सिंह उनके भतीजे थे। रमापति सिंह और साधु सिंह और मकनू सिंह के बीच डेढ़ बिस्वा जमीन को लेकर झगड़ा था। छह बेटों के पिता रमापति सिंह अपना खेत जोत रहे थे। उस दौरान साधु सिंह ने अपने चचा रमापति सिंह की हत्या कर दी। रमापति सिंह की हत्या के बदले में उनके बेटे ने मकनू सिंह की हत्या कर दी। उसके बाद इसके बदले में साधु सिंह ने रमापति सिंह के दो बेटों की हत्या कर दी। कुल मिलाकर अब तक हत्याओं में मुख्तार अंसारी के लोग शामिल तो बताए जाया करते थे, क्योंकि मकनू सिंह को मुख्तार अंसारी का गुरु कहा जाता था, मगर यह भी सच है कि मुख्तार अंसारी का नाम पुलिस एफआईआर में कभी नहीं आया। गाजीपुर के उसी बुढ़ियार गांव में रमापति सिंह के बच गए बेटे त्रिभुवन सिंह भी थे, जो अपने दोनों भाइयों और अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए लगे हुए थे। इसका बदला लेने के लिए रमापति सिंह के तीसरे बेटे और त्रिभुवन सिंह के भाई और उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल राजेंद्र सिंह को मौत के घाट उतार दिया गया। यह हत्या पुलिस लाइन में हुई। गोली कहां से आई ये पता नहीं चला, मगर जाकर सीधे राजेंद्र सिंह की कनपटी पर लगी। शानदार निशानेबाज होने के चलते राजेंद्र सिंह की हत्या का इल्जाम मुख्तार अंसारी पर लगा। कहते हैं कि अब अपने भाई की हत्या का बदला लेने के लिए त्रिभुवन सिंह ने अवधेश राय वगैरह के साथ मिलकर मुख्तार अंसारी के गुरु कहे जाने वाले साधु सिंह की हत्या कर दी। साधु सिंह की हत्या में त्रिभुवन सिंह के साथ साथ मौजूद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय के भाई अवधेश राय का भी नाम आया। इसी सिलसिले में एक हत्या और हुई और वो थी इन्हीं अवधेश राय की। इनकी हत्या का इल्जाम भी मुख्तार अंसारी पर लगा। गाजीपुर के उसी सैदपुर मुड़ियार गांव से शुरू हुआ खूनी खेल नौ हत्याओं के साथ खत्म हुआ और वर्चस्व की लड़ाई में जो ठाकुर और भूमिहार कभी आमने सामने थे, वो सब मुख्तार अंसारी के खिलाफ एक हो गए। अब एक तरफ मुख्तार अंसारी और दूसरी तरफ साहिब सिंह और भूमिहार कृष्णानंद राय थे। इस तरह अब मुख्तार अंसारी के सामने खुला आसमान था।
मखनू सिंह और साधु सिंह की हत्या के बाद इस गैंग के लोग मुख्तार अंसारी की पनाह में आ गए थे। दोस्तों, दूसरी तरफ इसी के पैरेलल वाराणसी के धरहरा गांव में एक और कहानी चल रही थी और 27 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को गांव में एक सियासी रसूखदार रवींद्र सिंह की हत्या उनके सियासी ओपोनेंट हरिहर सिंह और पांचू सिंह ने अपने साथियों के साथ मिलकर कर दी। अरुण कुमार सिंह और ब्रजेश सिंह इन्हीं रवींद्र सिंह के बेटे थे। ब्रजेश सिंह बचपन से ही पढ़ाई लिखाई में काफी होनहार थे और उन्होंने उत्तर प्रदेश कॉलेज से बीएससी की पढ़ाई करी थी और वहां उनका नाम होनहार स्टूडेंट्स की लिस्ट में आता था। अपने बाप की मौत से तिलमिलाए ब्रजेश सिंह के मन में बदले की आग पैदा हुई और वो अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए बेताब थे। उनके सामने अब बस एक ही मकसद था कि वो पिता के कातिलों को मार सके। इसके लिए ब्रजेश सिंह ने गाजीपुर में एक्टिव साहिब सिंह के गैंग को ज्वाइन कर लिया। 27 मई 1985 को रवींद्र सिंह का हत्यारा हरिहर सिंह ब्रजेश सिंह के सामने आ गया। उसे देखते ही ब्रजेश सिंह ने उसे मौत के घाट उतार दिया। वाराणसी के आसपास ब्रजेश सिंह का नाम माफिया के तौर पर उभरने लगा। यह वो दौर था जब साहेब सिंह का सरकारी ठेकों पर कब्जा हुआ करता था। ब्रजेश सिंह ने साहेब सिंह का यह काम संभाल लिया और सरकारी ठेकों पर बाहुबल के जरिए कब्जा करने लगा। दरअसल ये वो दौर था जब पूर्वांचल में सरकारी स्कीम्स लाई जाती थी, स्क्रैप के ठेके निकाले जाते थे, माइनिंग, रेत, शराब सबके ठेकों का अलॉटमेंट हुआ होता था और सारी फसाद की जड़ भी ठेके ही हुआ करते थे। ऐसे में साहिब सिंह की तरफ से सरकारी ठेकों पर कब्जा करने का काम ब्रजेश सिंह ने शुरू कर दिया। बेहद कम वक्त में ब्रजेश की तूती पूरे पूर्वांचल में बोलने लगी, लेकिन गाजीपुर और मऊ में मुख्तार अंसारी उसके इस काम के सामने रोड़ा थे। गाजीपुर के सरकारी ठेकों पर कब्जा करने का काम मुख्तार अंसारी ने शुरू किया और कुछ ही सालों में गाजीपुर और मऊ के सरकारी ठेकों पर मुख्तार अंसारी का पूरा कब्जा हो गया। अब 1990 में ब्रजेश सिंह की नजर भी इन्हीं ठेकों पर पड़ी। ब्रजेश सिंह इन ठेकों को एक एक करके कब्जाने लगा, लेकिन वर्चस्व की ये लड़ाई कहां तक जाएगी और इसमें कितनी लाशें बिछेंगी, ये उस वक्त बता पाना किसी के लिए भी नामुमकिन था। दोनों में शुरुआती आपसी कोऑपरेशन की सहमति बनी, मगर वो ज्यादा वक्त तक नहीं चल सकी। वजह वही थी, वर्चस्व की लड़ाई। ये वही वक्त था जब मुख्तार अंसारी और ब्रजेश सिंह के बीच मच टॉक्ड अबाउट दुश्मनी शुरू हो गई थी और तब एक अकेले मुख्तार अंसारी से लड़ने के लिए रीजन के ट्रेडिशनल राइवल भूमिहार और ठाकुर साहिब सिंह और ब्रजेश सिंह की अगुवाई में एक हो गए थे। तभी उत्तर प्रदेश में bjp की कल्याण सिंह की सरकार आ गई, जिसमें कम्युनल वजहों से ब्रजेश सिंह और साहिब सिंह को इनडायरेक्ट सपोर्ट मिल रहा था और 1991 में मुख्तार अंसारी पर एडमिनिस्ट्रेशन का शिकंजा कसा जाने लगा। चंदौली में मुख्तार अंसारी पुलिस की पकड़ में आ गए, लेकिन इल्जाम है कि रास्ते में वो दो पुलिस वालों को गोली मारकर फरार हो गए।
चीफ मिनिस्टर कल्याण सिंह की सरकार में मुख्तार अंसारी के एनकाउंटर का एक ऑर्डर आया और मुख्तार अंसारी का साथ देने वाला कोई नहीं था। इधर ब्रजेश सिंह, साहिब सिंह और सरकार और दूसरी तरफ मुख्तार अंसारी अकेले। इसे लेकर एक चर्चा आम है कि चंदौली से पुलिस से बचते हुए मुख्तार अंसारी गाजीपुर से अकेले भूखे प्यासे भागते हुए थककर एक मजार के पास लेट गए थे। उनकी जबानी है कि उन्हें एक ख्वाब आया कि कोई बुजुर्ग उनको खजूर खिलाकर पानी पिला रहा है और कह रहा है कि थोड़ी दूरी पर ट्रेन की पटरी है, वहां से ट्रेन पकड़ लो। मुख्तार अंसारी की आंख खुली तो ट्रेन की आवाज आ रही थी और वो दौड़ते हुए मालगाड़ी को उन्होंने पकड़ लिया और फिर वो एक जगह उतर गए। अब वो गाजीपुर और बक्सर की बिहार सरहद पर खड़े थे। वहां से वो किसी तरह सीवान के मोहम्मद शहाबुद्दीन के कांटेक्ट में आए। कहते हैं कि शहाबुद्दीन ने उन्हें सलाह दी कि वो किसी तरह कर्मनासा नदी पार करके इस पार आ जाए, उसके बाद वो हमारे इलाके में रहेंगे और यहाँ उनका स्वागत है। मुख्तार अंसारी ने तैर कर किसी तरह कर्मनासा नदी पार कर ली, जहां शहाबुद्दीन की गाड़ी खड़ी थी। शहाबुद्दीन उन्हें अपने घर ले आए, वो उनके घर कुछ दिन रहे। फिर जब मामला ठंडा हुआ तो मुख्तार अंसारी ने दिल्ली जाकर सरेंडर कर दिया। 1992 में बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद bjp और कल्याण सिंह की सरकार गिर गई और वो जेल से बाहर आ गए। और जैसा कि हर बाहुबली के साथ होता है, रीजन के हर क्राइम में उनका नाम जुड़ता चला गया। 1996 में मुख्तार अंसारी पहली बार बहुजन समाज पार्टी से मऊ से विधायक बने और काशी राम मुलायम सिंह यादव के गठबंधन से मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। अब हालात बदल चुके थे और जो सत्ता कभी ब्रजेश सिंह और साहिब सिंह के साथ थी वो अब मुख्तार अंसारी के साथ हो गई थी। और इस तरह मुख्तार अंसारी ने ब्रजेश सिंह के वर्चस्व और ठेके में हनक को हिलाना शुरू कर दिया। सत्ता की पनाह में मुख्तार अंसारी की पूर्वांचल में तूती बोलने लगी और सामंतवादी घुटने पर आ गए। दबे पिछड़े गरीब मजलूमों की हर छोटी बड़ी उम्मीद का बस एक ही सेंटर था, मुख्तार अंसारी का घर फाटक। कहा जाता है कि इस दर से कोई फरियादी कभी खाली नहीं गया। उसके साथ जुल्म हुआ तो मुख्तार अंसारी बंदूकों के जखीरे के साथ उसके घर पहुंच जाते। पैसे रुपए की जरूरत होती तो मुख्तार अंसारी की झोली खुल जाती। इस पूरे रीजन में मुलायम सिंह यादव और मायावती के मुख्यमंत्री रहने के दौरान सत्ता की पनाह से मुख्तार अंसारी ने पूरे पूर्वांचल में अपना अंपायर स्टैब्लिश कर लिया। दोस्तों, बाबरी मस्जिद शहीद हो चुकी थी और बनारस के जवाहर एक्सटेंशन में कोयले का कारोबार करने वाले नंद किशोर रूंगटा बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद चर्चा में आए। ये पूर्वांचल में कोयले के सबसे बड़े कारोबारी थे और विश्व हिंदू परिषद के इंटरनेशनल ट्रेजरर थे और अशोक सिंघल के बेहद करीबी थे।
बाबरी मस्जिद की शहादत में एक्टिव किरदार निभाने वाले नंद किशोर रूंगटा पर मुख्तार अंसारी की नजर पड़ गई। पता चला कि झारखंड से विजय नाम का कोई शख्स कोयला कारोबारी नंद किशोर रूंगटा से मिलने आया था और बातचीत के बहाने रूंगटा को गाड़ी में बिठाया और उन्हें किडनैप कर लिया। चर्चा थी कि तीन करोड़ रुपए की फिरौती मांगी गई और फिर नंद किशोर रूंगटा की बॉडी के टुकड़े इलाहाबाद के कछार में मिले। रूंगटा हत्याकांड से संघ और bjp के होश उड़ गए। चर्चा थी कि विजय कोई और नहीं बल्कि खुद मुख्तार अंसारी थे। अब उनका नाम क्राइम की दुनिया में देश भर में छा गया था। पूर्वांचल के सबसे बड़े कोयला कारोबारी रूंगटा की किडनैपिंग के बाद मुख्तार अंसारी की दहशत बढ़ती चली गई। वैसे अदालत का फैसला अभी तक नहीं आया है, इसलिए मुख्तार अंसारी को इस मामले में गिल्टी यानी दोषी कहना ठीक नहीं होगा। खैर, अगले चार पांच साल मुख्तार अंसारी गरीबों की मदद और फ्यूडलिस्टिक भूमिहारों और ठाकुरों के जुल्म के खिलाफ मुखरता से लड़ते रहे और अपने राइवल ब्रजेश सिंह को हर इलाके में पीछे करते रहे। धीरे धीरे ब्रजेश सिंह पिक्चर से बाहर हो गए। मुख्तार अंसारी का पूरे पूर्वांचल में दबदबा बढ़ता गया। अपने दौर के बाहुबलियों से खूनी जंग और गरीबों की लगातार मदद ने उन्हें Robin Hood के तौर पर स्टैब्लिश कर दिया। वो आम आवाम के लिए आसानी से अवेलेबल थे। फाटक पर उनसे कोई भी मिल सकता था। वो उनके मदद के लिए जेल के अंदर से भी मौजूद थे। मुख्तार अंसारी ने ब्रजेश सिंह गैंग के पीछे पुलिस फोर्स को लगा दिया। वहीं दूसरी तरफ मुख्तार अंसारी के लोग ब्रजेश सिंह के लोगों पर लगातार हमला कर रहे थे, लेकिन तभी एक ऐसी वारदात घटी कि पूरा पूर्वांचल दहल गया। जानेंगे अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, तो फिर आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के या फिर दोनों ही तरीके से। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।